Hello everyone, this is R K Verma and you are watching now Madhuban B K English classes. आइए आज हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं जो कि सबसे अहम है। एक स्टूडेंट के लाइफ में सबसे अहम जो पड़ाव होता है वह होता है बोर्ड एग्जामिनेशन। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि आपको मैं आगे अभी ले चलूँगा बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियोज़ की ओर। तो आज का हमारा वीडियो जो है आपके जीवन को बदलने वाला वीडियो है, आपके करियर को यहाँ से मोड़ दिया जाने वाला है, क्योंकि आज से समय आ चुका है कि आप अब हमारे पास सिर्फ दो महीने समय बच रहे हैं, दिसंबर और जनवरी। फरवरी में बोर्ड एग्जामिनेशन डेट आते हैं, यानी कि आप वहाँ से आप कोई भी टाइमिंग उधर बचता नहीं है। तो दो महीने हमारे पास हैं और इस दो महीने की प्लानिंग हम कैसे करेंगे ये बहुत ही हमारे जीवन में महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। और ये दो महीने जो समय है कि पूरे जीवन चक्र को बदल कर रख देंगे। आपने अभी तक किन किन गलतियों को किया है वो सारे गलतियों को अभी भी आप भरपाई कर सकते हैं, यानी कि उन गलतियों पर अभी भी आप पर्दा डाल सकते हैं। आपके पास दो महीने समय है और अभी भी आप जाग जाइए, और इसीलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं कि आप अभी भी जाग जाइए, आपके जीवन में अभी भी उजाला आने वाला है। क्योंकि बोर्ड एग्जामिनेशन को जो है वह आयरन गेट कहा जाता है, यानी कि टेंथ जो एग्जामिनेशन होता है हमारा वह आयरन गेट होता है एजुकेशन की दुनिया में प्रवेश करने का, हायर एजुकेशन में जाने के लिए। और उसके बाद फिर एक और स्टील गेट आता है, उसे हम ट्वेल्थ के नाम से जानते हैं। तो यहाँ से आप सबसे पहले समझिए कि अभी जो हमारे दो महीने हैं वो कैसे पढ़ने हैं। तो कैसे पढ़ने हैं उस पर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, उसमें रूटीन के बारे में चर्चा हम करेंगे। लेकिन आज के वीडियो में हम फिलहाल आपको सिर्फ हम कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स के बारे में बता रहे हैं जिन्हें आप ध्यान से सुनिए। तो सबसे पहला कि बोर्ड एग्जामिनेशन को चूंकि आयरन गेट कहा जाता है, और यही बोर्ड एग्जामिनेशन टेंथ का जो एग्जामिनेशन होता है, आप यदि इन्हें अच्छे तरीके से आप अच्छे मार्क्स के साथ पास करते हो तो आपके लिए क्या है, अच्छे अच्छे कॉलेज के दरवाजे खुल जाते हैं, और वो जो दरवाजे खुलते हैं वहाँ से फिर आपका जो है वह पड़ाव अगला स्टार्ट होता है। और यह बोर्ड एग्जामिनेशन में ही आपको पता चल जाता है कि आपको आगे की पढ़ाई किस ओर करनी है और किस तरीके से करनी है। तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं कि अपने करियर की। जब हम बोर्ड रिजल्ट को अच्छे तरीके से, यदि हम बोर्ड में अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, हमारा अच्छा रिजल्ट आता है, तो हम करियर के बारे में प्लान करते हैं। उसके अनुसार से लड़का साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स कोई भी स्टूडेंट वो अपना चूज़ करता है ब्रांच, उसके बाद वो उस क्षेत्र में आगे बढ़ता है। तो अब क्या है, अब समय आ चुका है, now it is the time to Change your gear and accelerate yourself. That means to work hard. So this is the time to work hard. If you are working very hard, then it will become very easy to get success. That means या आप क्या है कि यदि आप हार्ड वर्क कर रहे हो तो आपके सक्सेस होने के चांसेस जो है बहुत बन जाते हैं, और यदि आप हार्ड वर्क नहीं कर रहे हो तो आप ज़्यादा समय व्यतीत करने के बाद भी आप कम सफलता अर्जित कर पाओगे। सो that means अभी हमारे पास सिर्फ दो महीने बच रहे हैं। अब इन दो महीनों के में जो है वह क्या है, हमें समय का सदुपयोग करना है, ठीक है। तो इस दो महीने के लिए क्या है, मैंने क्या कहा कि now it is the time to change your gear, यानी कि अब आप पढ़ने के गियर को बदल दीजिए और यह समय आ चुका है हार्डवर्क करने का। अब आप बिल्कुल एक अच्छे तरीके से लय से जो भी सिलेबस आपने कंप्लीट किया है वो सारा अच्छा बात है, और जो सिलेबस अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं उन्हें आप जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर लीजिए और एक दिसंबर से यानी कि आप नवंबर के जो समय बचे हैं उसमें सिलेबस को कंप्लीट करने पर फोकस कीजिए और दिसंबर से स्टार्टिंग में दिसंबर और जनवरी दो महीने का टारगेट रखिए, पूरे एकदम फोकस माइंड के साथ एकदम हार्ड वर्क दो महीने कीजिए और उसमें बिल्कुल भी पढ़े हुए चैप्टर्स को सारे रिवीजन करते जाइए, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सबके एक तरीके से रूटीन बनाइए और सारे सब्जेक्ट्स को लेकर डेली उसके रूटीन को फॉलो कीजिए। तो मैंने क्या कहा कि हार्ड वर्क एक वर्ड जो होता है यह हमारे जीवन में बहुत ही अहम रोल अदा करता है, because if you are not working hard then how can you get success without work hard. If you are not working hard that means you are wasting your life, and if you are working hard that means you are making or you are building your life. That means your whole life is considered to be a big building or a place where we can live peacefully. यानी कि आप यदि हार्डवर्क कर रहे हो तो आप अपने लिए ऐसी दुनिया, ऐसा जगह, ऐसा स्थान बना रहे हो जहां आप शांतिपूर्वक जी सकोगे। If you are not working hard, if you are wasting your time, that means you are wasting your life. So it is very important to realize the importance of time, realize the importance of hard work, and because we know that all of us do work hard to get success, and it is the secret to success, because hard work is key to success. It is always said that. यह हमेशा आपने सुना होगा कि हार्ड वर्क जो होता है कहा जाता है सक्सेस का कुंजी है, यानी कि सफलता की कुंजी है, है ना। तो आप समझ जाइए कि हार्डवर्क का हमारे जीवन में क्या महत्व है। तो अभी का जो समय आ गया है अभी ही हार्डवर्क करना है। Yes, strike the iron while it is hot, यानी कि हथौड़ा तब मारते हैं जब लोहा गर्म होता है। तो याद कीजिए अब एग्जाम का समय आ चुका है, अब हथौड़ा मारने का समय आ चुका है। तो अब हथौड़ा मारिए, लोहा गर्म है, आपके लोहे को जिधर आप मोड़ना चाहेंगे वो लोहा मुड़ जाएगा। यानी कि आपका जीवन, आपका कैरियर यहीं से मोड़ लेने वाला है। आप यहाँ से दो महीने में भी अपने बोर्ड के रिजल्ट को अच्छा कर सकते हैं, बेहतर बना सकते हैं, और बोर्ड का रिजल्ट आपका बेहतर होने के बाद आप कैरियर के किसी भी क्षेत्र में आप कदम रख सकते हैं और अपना करियर बना सकते हैं किसी भी फील्ड में, क्योंकि आपका करियर जो डिपेंड करेगा वह सिर्फ और सिर्फ आपके रिजल्ट्स और आपके परफॉर्मेंस के आधार पर आपको फील्ड मिलेंगे। अब मैं कुछ बातें, महत्वपूर्ण बातें हैं जो बता देना चाहता हूँ कि आप ऐसा ना सोचें कि हार्डवर्क करने के बाद यदि मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं आता है उसके बाद मेरे करियर का क्या होगा। नहीं, ऐसा भी माइंड में नहीं रखना है। माइंड में ऐसा बिल्कुल भी नहीं रखना है कि मेरे मार्क्स अगर कम आएंगे तो मेरे साथ क्या होगा। जी नहीं, कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि मैं बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स को बताऊंगा जिन्होंने अपने स्कूली शिक्षा को ठीक तरह से कंप्लीट नहीं किया है। बहुत सारे ऐसे ऐसे साइंटिस्ट हैं, बहुत सारे ऐसे ऐसे जो हमारे महान मतलब स्कॉलर्स रह चुके हैं, उन्हें हम आज साइंटिस्ट के रूप में भी देख रहे हैं, उनके लिख-, द्वारा लिखे गए किताबों को भी पढ़ रहे हैं, लेकिन उनका स्कूली लाइफ अच्छा नहीं रहा है। तो उनके बारे में जब आप जानोगे तो आपको आश्चर्य होगा। तो इसलिए टेंशन लेके नहीं पढ़ना है। Yes, study hard without taking any tension. If you are taking tension then your concentration power will be less. यदि आप टेंशन लेके पढ़ोगे तो आपका कंसंट्रेशन भंग हो जाएगा। नो, रिजल्ट जो मिलने वाला है वह तो मिल के रहेगा, तो दुनिया का कोई ताकत आपको रोक नहीं सकता है। इसलिए आप टेंशन मत लीजिए, बिना टेंशन के पढ़िए और आपको जो फल मिलेंगे उन्हें आप स्वीकार कीजिए, क्योंकि यह श्री कृष्ण के द्वारा गीता में भी कहा गया है। Yes, it is said by Lord Krishna in Gita that कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। कर्म की चिंता आप करो, यानी कि आप कर्म करते जाओ, फल की चिंता ऊपर वाले पर छोड़ दीजिए। तो आप कर्म करते जाइए, आपके अच्छे अगर कर्म होंगे, यानी कि आपके कर्म अगर अच्छे होंगे तो आपको फल अवश्य मिलेंगे। So please focus on your duty, then forget about the result, because result जो है वह आपके हाथ में नहीं है। रिजल्ट ऊपर वाले के हाथ में है, रिजल्ट एग्जामिनर के हाथ में है। ऊपर वाले कौन है? एग्जामिनर, और जो आपको मार्क्स देंगे ऊपर वाले, ऊपर वाले की कृपा भी होगी। तो जब आप मेहनत करोगे तो सब कुछ अच्छा होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आज के वीडियो से आपके अंदर जो है वह पढ़ने की रुचि बढ़ जाएगी और आप कल से और अच्छे तरीके से, या कि आज से ही आप अच्छे तरीके से पढ़ने लगोगे और आपको इस वीडियो से अपने जीवन में ज़रूर बदलाव आएंगे। आपको इस वीडियो से ज़रूर फायदा होगा और आपके रिजल्ट पर इसका असर पड़ेगा। So thanks for watching this video.